हेलो गाइस, सब्सक्राइब करें रेसिपीज वाला यूट्यूब चैनल और बेल आइकन प्रेस करें हमारी नई नई रेसिपीज देखने के लिए। इसमें आपको बहुत सारे ढेर सारे बिस्किट्स अलग अलग तरीके से होममेड और घर पे बनाने का तरीका बता रही हूँ।
तो इस तरह से नमक आप बेक किया हुआ भी यूज़ कर सकते हो।
देखिए बहुत बिस्किट्स बहुत ईजी है घर पे बनाना और देसी घी के या डालडा के या फिर नारियल ऑयल के आप किसी के भी बना सकते हो, परंतु आपको तरीका और इंग्रेडिएंट्स बिल्कुल परफेक्ट पता होना चाहिए, तभी आप बना पाएंगे। अगर आपने इंग्रेडिएंट्स डालने में कम या ज़्यादा क्वांटिटी ले ली तो आपके बिस्किट सही से नहीं बन पाएंगे। तो कुछ एक चीज़ें होती हैं जिनको आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे मैंने लिया है घी, देसी घी का इस्तेमाल किया, मैंने 50 ग्राम घी लिया है। तो मोस्टली जितनी क्वांटिटी में मैं बनाती हूँ ना जिस तरह की बिस्किट्स, उनकी डिमांड बहुत होती है और जो भी मेरे घर पे एक बार मेरे घर से बिस्किट लेकर जाता है उसे बार बार आना ही पड़ता है, क्योंकि बिस्किट्स बनते ही बहुत अच्छे हैं। तो जीरा बिस्किट्स हैं, अजवाइन की बिस्किट्स हैं, या फिर ड्राई फ्रूट्स के बिस्किट्स हैं, नमकीन बिस्किट्स हैं, आप जैसे भी घर चाय बना सकते हैं। तो देखिए मैंने बर्फ़ का नीचे पतीला लगाया है, ऊपर कांच के बाउल में घी डाल दिया 50 ग्राम, और इसको हाथों से ही चप्पन, क्योंकि देखिए स्पून, बाउल ये सब सबके घर में होते हैं, तो मैंने किसी भी ऐसी चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना आज जो कि आपके घर में या आपके पास में अवेलेबल ना हो। ड्राई फ्रूट्स आप स्किप कर सकते हो, ये कोई ज़रूरी नहीं है। ये बर्फ़ की थोड़ी सी टुकड़े डाले मैंने, तो एक से दो छोटे टुकड़े बर्फ़ के डाल दीजिए घी के अंदर और अच्छे से इसको बीट कीजिए। तो आप देख सकते हो मैं स्पून के साथ इसको व्हिप कर रही हूँ, लगभग 3 से 4 मिनट लगेंगे। और नीचे बर्फ़ लगाया तो ज़्यादा टाइम इसमें बिल्कुल भी नहीं लगेगा। आपका जो घी है वो थोड़ी देर में क्रीमी टेक्सचर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अभी आप देख सकते हो मैंने जब हमारा घी था अच्छे से कन्वर्ट हो गया, वाइट हो गया बिल्कुल से, तो मैंने इसके अंदर शुगर पाउडर डाल दिया। शुगर मैंने डाला इसके अंदर 60 ग्राम। तो 60 ग्राम शुगर डाल करके आप उसको अच्छे से मिक्स कीजिएगा। यहाँ पे 60 ग्राम शुगर में आपको आटा चाहिएगा 100 ग्राम। तो अब आप देख सकते हो कि घी है और जो शुगर का मिश्रण अच्छे से हो चुका है, क्रीमी टेक्सचर में कन्वर्ट हो गया है। तो अब हम इसके अंदर आटा डालेंगे 100 ग्राम और उसको मिक्स करेंगे। यहाँ पे आप बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर का यूज कर सकते हैं। तो बेकिंग सोडा डालिएगा आप एक आधा टीस्पून और बेकिंग पाउडर डालिएगा आप 1 टीस्पून। तो ये मेजरमेंट होता है 100 ग्राम आटे के लिए। तो ये मैंने एक चौथाई टीस्पून लिया है बेकिंग सोडा और ये थोड़ा चम्मच बड़ा है इसलिए आधा टीस्पून लूँगी मैं बेकिंग पाउडर। तो इसी तरह से मिक्स करना और थोड़े से मैंने यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं। तो क्वांटिटी के अकॉर्डिंग ही बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर यूज होते हैं। और ग्राम्स में मैं बता दूं तो आपको दो ग्राम डालना है बेकिंग सोडा और चार ग्राम डालना है बेकिंग पाउडर। बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर डाल करके मैंने डाल दिया एक छोटा चम्मच दूध और अब सभी को अच्छे से, क्योंकि baking soda baking powder activate भी तो होना चाहिए ना तो इसलिए थोड़ा सा दूध मतलब मलाई वाला दूध डाला है। ऐसे दूध डालने से कड़क हो जाते हैं बिस्किट, इसलिए ज़्यादा दूध का इस्तेमाल नहीं करेंगे, ना ही पानी का इस्तेमाल करेंगे। बस ऐसे से अच्छे से डो प्रिपेयर कर लिया और डो प्रिपेयर करने के बाद एक कढ़ाई के अंदर नमक हमने ये प्रीहीट होने के लिए रखा हुआ है। तो जैसे ही हाई फ्लेम पे प्रीहीट करना है नमक को और जैसे ही ये पाँच से दस मिनट में डो तैयार हो जाएगा, हम अपनी बिस्किट प्रिपेयर कर लेंगे। तो ये मैंने एक प्लेट लिया है। देखिए नॉर्मल प्लेट किसी के घर में वो बेकिंग वाली ट्रे नहीं होती तो आपको क्या करना है, कोई भी आप प्लेट ले सकते हैं और उसके तले में हल्का सा आटा इस तरह से फैला दीजिए। आटा फैलाने से क्या होता है, आपके बिस्किट्स नीचे चिपकेंगे नहीं। तो ये मैंने थोड़ा सा आटा यहाँ पे डस्टिंग कर लिया है और हमारा जो डो है वो भी तैयार है। तो अब एक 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 बिस्किट्स तैयार करने हैं। बहुत एकदम सिंपल है, बहुत ही सरल है, ईजी है। तो आपको बिस्किट्स को इस तरह से बिस्किट्स का हल्का सा आकार देना है। थोड़े थोड़े आपके बिस्किट्स पड़े तो आपको कोई टेंशन या चिंता की ज़रूरत नहीं है। ये मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। आप बिस्किट्स को इसके ऊपर रखूँगी, थोड़ा सा दबाऊँगी और जैसे ये ड्राई फ्रूट्स इस पर कॉट हो जाएँगे तो ये बिस्किट्स हमारे तैयार हैं। तो बस इसी तरह से हमें अपने बिस्किट्स को बेक कर लेना है। तो मैं सारे बिस्किट्स प्रिपेयर कर लेती हूँ। और बिस्किट प्रिपेयर करने के बाद आपको क्या करना है, सीधा और सिंपल आपको इस ट्रे को रख देना है उस कढ़ाई के अंदर जो आप, जिसमें आपने नमक फैलाया हुआ है और जो कि प्रीहीट हो चुकी हो। तो प्रीहीटेड कढ़ाई में हम इसे रखेंगे या फिर कढ़ाई की जगह आप कुकर का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये इडली स्टैंड होता है ना, उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ही प्यारे से हमारे बिस्किट्स बन करके रेडी हो गए हैं आटे वाले कुकीज़। और अब हम इन्हें बेक करेंगे, कढ़ाई में रखेंगे। तो चलिए नमक एकदम से प्री हीट हो चुका है, गरम गरम इसके अंदर से हीट आ रही है। तो ये जो ट्रे है वो रख देते हैं इसके अंदर और लगभग 20 मिनट तक मैं इसे पकाऊँगी एकदम न, मतलब स्लो गैस पे। गैस का फ्लेम एकदम प्री हीट करना है कढ़ाई को, एकदम धुआँ सा निकलना चाहिए और उसके बाद में ढक्कन लगा देना है रख के प्लेट को और फिर एकदम स्लो कर देना है गैस के फ्लेम को। और उसके बाद आपको बेक करना है 20 मिनट के लिए। बीच में आप पंद्रह, चौदह, पंद्रह मिनट हो जाए तो आप बीच में इसको चेक कर लें, क्योंकि गैस का फ्लेम भी सबका एक जैसा नहीं होता। कई बार हम हाई रख के छोड़ के भूल जाते हैं या कोई मिडिल गैस पे पकाते हैं तो उससे थोड़ी दिक्कत हो सकती है, इसलिए आप बीच बीच में इसको चेक करते रहें। तो यहाँ पे आप देख सकते हो लगभग 20 मिनट के बाद एकदम स्लो फ्लेम पे मैंने बिस्किट्स पकाए, बिल्कुल बहुत ही अच्छे से बेक होकर के तैयार हो चुके हैं। कलर देखिए कितना प्यारा है, गोल्डन सुनहरा कलर आ चुका है।
में गाय।
और देखिए, वाह, जब घर में सबको दिखाया ना तो किसी को विश्वास ही नहीं हुआ कि ये सब हम घर पे बना रहे हैं क्या।
जब घर पे बनेंगे ऐसे आटा कुकीज़ ना तो घर के सारे लोग झूम उठेंगे। आप देखेंगे बहुत ही बढ़िया बेक होकर के कुकर में, कढ़ाई में, आप किसी में भी इसको बेक कर सकते हैं।
बहुत ही अच्छे बिस्किट्स बेक हुए नीचे से ऊपर से। देखिए थोड़ा हल्का सा आटा भी कोट हुआ हुआ है और बहुत ही अच्छे से बेक हुए हैं।
घर पे बनाना बहुत ही आसान है।
और इसी तरह से मैंने सारे खूब सारे बिस्किट्स और तरह के मैं बनाई, उनके भी वीडियोस मैं आपको पीछे दिखा रही हूँ।
तो चलिए मैं आपको एक पीस तोड़ के बताती हूँ, फिर इसको बनाने का पूरा तरीका बताती हूँ। कितनी सॉफ्ट, क्रंची और खस्ता बनते हैं ये आप बता सकते हैं।
बहुत ही जीरा के हैं, ड्राई फ्रूट्स के हैं, अलग अलग डिज़ाइंस में मोल्ड से बनाए, वो भी मैं दिखा रही हूँ।
देख के ज़रूर बताइएगा।
तो चलिए एक पीस अब मैं आपको तोड़ करके दिखा देती हूँ। और तोड़ने से पहले ये देखिए, ये है आ, वो बच्चों के फेवरेट बिस्किट्स जो कि मैंने एक ही प्लेट में बनाए थे। इसको उठा करके इसकी वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगी ड्राई फ्रूट्स की, बिस्किट्स की, तो वो आप देख सकते हैं। इसकी वीडियो मैं अपलोड कर चुकी हूँ। इसको मैंने कैसे बनाया, कैसे इसको मैंने प्लेट में गार्निशिंग किया और फिर फटाफट में आटे के कुकीज़ जो हैं वो नट्स वाले तैयार हो गए। ये भी बहुत ही अच्छे खस्ता बने हैं और मैंने इनको देसी घी से प्रिपेयर किया था। आप चाहे तो डालडा का भी यूज कर सकते हैं। तो देखिए बहुत अच्छे, कितनी बढ़िया कलर में आया ना, और सॉफ्ट इतने अच्छे। जब आपने एक बार इस तरह से पूरे ट्राई कर लिए ना बिस्किट या आपके बन गए ना, तो बस आपके फिर मज़ा ही मज़ा। आप बाज़ार से लाना भूल जाएंगे। बाज़ार वाले तो हमारे घर के घर वालों ने खाना ही छोड़ दिया क्योंकि उनका टेस्ट बहुत ही अलग है। और ये जब बिस्किट्स खाने लगे ना तो सबको बहुत पसंद आए। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको दिखाती हूँ। वैसे ही मैंने पचास ग्राम घी लिया है और यहाँ पे घी भी मैं देसी घी का ही यूज़ कर रही हूँ। घी को मैंने थोड़ा सा चिल्ड होने के लिए रख दिया था, थोड़ा जैसे ही चिल्ड हो गया तो अब क्या करेंगे कि हैंड मिक्सर भी आप ले सकते हैं, इसका इस्तेमाल करके पहले थोड़ी देर तक के लिए घी को अच्छे से मेल्ट करेंगे। हल्का सा इसको मेल्ट होने के बाद में हम इसके अंदर शुगर पाउडर डाल देंगे। तो वही साठ ग्राम मैंने शुगर पाउडर लिया जिसकी मैंने पहले लिया था, यानी स्टार्ट वाले डो को तैयार करने में लिया था, उतना ही मैंने अभी लिया है। और अब इस डो को अच्छी तरह से तैयार करेंगे। पाँच से सात मिनट तक आपको तैयार करना है। ऐसे अगर आप नॉर्मली इसको व्हिप करते हैं तो। अब अगर आप इसके नीचे वो बर्फ़ वाला बाउल लगा लेते हैं तो आपको दो से तीन मिनट ही लगेंगे शुगर पाउडर और घी को मिक्स करने में। यानी इनका जो टेक्सचर होता है ना वो क्रीमी टाइप में एकदम हल्की सी हो जाना चाहिए। हमारा ये जो मिश्रण है घी और शुगर पाउडर का एकदम हल्का सा हो जाता है तो ये आपके बिस्किट्स बहुत ही खस्ता और क्रंची बनते हैं। तो आप देख सकते हो मैंने बर्फ़ को नीचे लगा लिया है और बेटर मोस्टली तैयार हो जाए। मिश्रण जब इस तरह से तैयार हो जाए, यानी आपके स्पून से या हैंड मिक्सर से गिरे नहीं, तो आप समझ लीजिए कि बेटर जो मिश्रण है वो अच्छे से तैयार है। अब इसके अंदर आप आटा या मैदा कुछ भी यूज़ कर सकते हैं जिससे कि आप बिस्किट्स प्रिपेयर करने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ सौ ग्राम टोटल आटा, मैदा, कोकोनट सब मिक्स करके। तो इस तरह से आपको देखिए ये इस तरह का आटा होता है और ये मैदा जो होता है बिल्कुल वाइट होता है। तो मैदे का इस्तेमाल हम नहीं करें, हम यहाँ पे आटा कुकीज़ बना रहे हैं तो आटे का इस्तेमाल करेंगे और आटे का डो तैयार कर लेंगे। इसी के अंदर हम एक पिंच नमक डालेंगे। बिस्किट जब भी बनाए आप एक पिंच नमक ज़रूर डालें।
आधा चम्मच बेकिंग पाउडर और एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा और अच्छे से इसको छान करके लेंगे। जब भी आप बिस्किट प्रिपेयर करो तो जो मिश्रण है उसको आप छान कर लीजिएगा, इससे एयर इनकॉर्पोरेट होती है और आपके बिस्किट्स बहुत ही खस्ता बनते हैं। तो मैंने सभी चीज़ों को छान करके ले लिया है और अब इस डो को अच्छे से तैयार कर लेंगे और इसके बाद अपने मन चाहे शेप में हम बिस्किट्स कटिंग करके वैसे ही बेक करेंगे जैसे कढ़ाई के अंदर, क्योंकि सबके पास माइक्रोवेव ओवन या ओटीजी नहीं होता है, तो ऐसी स्थिति में आप इसे कढ़ाई में बना सकते हैं। हाँ, एक बात का आपको विशेष ध्यान रखता है, जब आप बेक कर रहे हो और अगर आपको लगे कि ऊपर से बिस्किट्स का कलर लाइट है तो आप उसको चेंज कर सकते हो। यहाँ पे मैंने दो चम्मच, दो छोटे चम्मच मलाई वाला दूध डाल दिया है, थोड़ी इलायची का फ्लेवर डाला है और अब इस मिश्रण को अच्छे से तैयार करके अपनी मनपसंद की शेप में हम बिस्किट की कटिंग कर लेंगे। तो मैं आपको क्या कह रही थी कि जब भी आप बिस्कुट बेक करो और इवन साइड से सिक जाए 10 से 12 मिनट में, तो आप उसको पलट भी सकते हो नाइफ़ की हेल्प से, स्पून की हेल्प से, या जो हमारी फोक होता है ना, फोक की हेल्प से आप उसको पलट दीजिए ताकि दोनों तरह से इसके कलर बहुत ही प्यारा आए। तो गैस पे कढ़ाई टिकाइए, नमक को प्री हीट कीजिए। जब तक कि आपका जो बैटर डो है वो अच्छे से तरह से तैयार नहीं हो जाता तब तक आपको नमक को एकदम हाई फ्लेम पे प्री हीट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं नमक को प्री हीट कर रही हूँ और उसके बाद में अपनी बिस्किट प्रिपेयर करके इसी नमक की प्लेट को रख करके हम बेक करेंगे। तो टोटली ये होता है लगभग किसी के बिस्किट्स पतले बने हुए होते हैं तो पंद्रह मिनट में ही बेक हो जाते हैं, अगर बिस्किट्स थोड़ी मोटे होते हैं तो बीस मिनट लग सकता है। तो वीडियो को पूरी देखिएगा, वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ये भी बताइएगा कि आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हैं। तो आज मैं बता रही हूँ एक नए शेप के अंदर। तो ये मैंने प्लास्टिक लिया है और ये मेरा डो है जो कि तैयार हो चुका है। इसमें मैंने थोड़े से नट्स भी डाल दिए थे और दस मिनट पहले जब मैंने डो को सेट होने के लिए रखा, थोड़े नट्स डाले थे, तो ये नट्स इसके अंदर अच्छे से सेट हो गए। अब थोड़ा थोड़ा डो लेंगे और एक एक बिस्किट्स के जितना और इस प्लास्टिक पे फैलाएंगे और जो हमारा कुक प्लास्टिक का ढक्कन होता है, किसी भी ढक्कन से आप इसकी कटिंग कर सकते हो। अब चाहे तो इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का कोकोनट का बूरा भी डाल दीजिए, इससे आपके बिस्किट्स का कलर बहुत ही प्यारा और सुनहरा आता है और बिस्किट्स दिखने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो ये भी मैं बड़ी साइज़ के बिस्किट्स कटिंग कर रही हूँ, इसलिए मैंने थोड़ा सा कोकोनट का बूरा डाला है, थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी ऊपर से लगा दिए हैं और ड्राई फ्रूट्स को आप बेलन से इस तरह से सेट कर सकते हैं ताकि ये बिस्किट्स बेक होने के बाद निकले नहीं। तो मैंने इस तरह से इसको सेट कर दिया है। अब इसकी कटिंग कर लेंगे और इसी तरह से हम अपनी सारे कुकीज़ तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों आप वीडियो कहाँ से देख रहे हो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि हम आपकी thanks अदा कर सकें। और एक बार बना के भी बताइएगा कि आपने जब बिस्किट्स इस तरह से प्रिपेयर किए तो आपके बिस्किट्स कैसे बने, तो ज़रूर हमें बताइएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा भी आप नए हो तो, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में। तो चलिए कुकी कटर से या जो ये ढक्कन है इससे हम कुकीज़ को कट कर लेते हैं और इसी तरह से हम अपनी सारी कुकीज़ भी तैयार कर लेते हैं।
तो लीजिए दोस्तों, बहुत ही सुंदर से शेप में कुकीज़ तैयार हो गई है। पतले मोटे आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग रख सकते हो। इसकी लेयर जो है ना पतली या मोटी, आप अपनी पसंद जितनी पतली होगी उतनी जल्दी सीख जाएँगे। और अगर थोड़ी सी मोटी होती है तो क्योंकि ये ट्रे के अंदर अब तीन ही कुकीज आएँगे, थोड़ी ट्रे छोटी है तो मैंने एल्यूमिनियम की ट्रे ली है और इसके अंदर मैंने कुकीज़ को लगा दिया। और इसी तरह से हम अपनी सारी कुकीज़ जो है ना तैयार करेंगे। और फिर हम उसको नमक के ऊपर रख करके प्री हीटेड नमक के ऊपर रख करके इसको बेक कर लेंगे। इतना हमारा डो अभी और बचा हुआ है तो खूब सारे कुकीज़ अभी और बनने वाले हैं। तो ये मैंने कुकीज़ तैयार कर ली है। एक ट्रे में मैं तीन कुकीज़ तैयार करूँगी, एक ट्रे में मैं चार कुकीज़ को इसी तरह से बेक करूँगी। और जब ये कुकीज़ ऊपर से पक जाएँगे तो मैं इन्हें पलट भी दूँगी। पलटने से क्या होता है दो, दोनों तरफ़ से अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर भी आ जाता है। तो आप उसे पलट के भी बेक कर सकते हैं। देखिए कैसे बेक करना है, मैं इसी वीडियो में आपको दिखा रही हूँ ताकि कभी आप कंफ्यूज ना हो कि भाई बिस्कुट को पलट पलटे कैसे। आपको ट्रे को बाहर निकालना है, बिस्कुट को पलटना है, फिर ट्रे को वापस बेक होने के लिए रख देना है। तो ये सब मैंने इसी डो से बिस्किट्स प्रिपेयर किया। अब देखिए कितने अच्छे से फूल करके तैयार हो रहे हैं। पाँच मिनट के बाद बिस्किट्स बहुत अच्छे से फूले हैं और अभी ये बेक हो रहे हैं। अभी इन्हें मैं पाँच से सात मिनट और बेक करूँगी। फिर इस तरह से देखिए ये पलट दूँगी। पलटने से नीचे से कलर भी बहुत अच्छा सा प्यारा सा आ जाता है। और इसी तरह से मैंने खूब सारे कुकीज और भी तैयार कर लिए हैं। और इसी ट्रे में मैं फिर से इनको बेक करूँगी और फिर मैं आपको रिज़ल्ट भी दिखाऊँगी कि देखिएगा कुकीज़ कितने अच्छे बन करके रेडी हुए हैं। तो थोड़ा सा भी आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो, अच्छा लगे तो शेयर कर दीजिएगा और उसके बाद कुकीज़ घर पे बनाइएगा और हमें बताइएगा कि आप कहाँ से हैं और आपने कुकीज़ बनाए तो आपके कुकीज़ कैसे बने। तो लीजिए इस प्लेट को भी मैं बेक होने के लिए रख दूँगी। लास्ट में आप रिजल्ट देखिएगा और हमें कमेंट करके हमारे कुकीज़ के बारे में ज़रूर बताइएगा।
देख सकते हैं ये जो कुकीज़ है ना, ये वाले मैंने इस ढक्कन से, इस डिजाइन से प्रिपेयर किए। और ये जो कुकीज़ है ना, ये वाले, ये देखिए ये वाले, ये कुकीज़ मैंने इस ढक्कन से प्रिपेयर किए थे, ठीक है।
तो लीजिए पंद्रह मिनट के बाद लगभग आपको टाइम बता देती हूँ, लगभग पंद्रह ही मिनट लगते हैं कुकीज़ अच्छे से बेक हो जाते हैं।
और ये कुकीज़ मैंने हाथों से प्रिपेयर किए थे।
और बस स्लो गैस का फ्लेम जो है बिल्कुल स्लो हमने रखा है। और आप अगर हमारे आसपास से देख रहे हैं वीडियो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। हम ये कुकीज़ बनाने की पूरी टिप्स आपके साथ शेयर भी कर सकते हैं। आपके घर पे कुकीज़ हम बना सकते हैं। हम्म।
तो गाइस आप देख सकते हो कितनी खस्ता और क्रंची बिस्किट बन करके तैयार हुई हैं। तो आप भी इस तरह से घर पे बना सकते हैं, बहुत सारी क्वांटिटी में बना करके सेल भी कर सकते हैं, जैसे कि मैं करती हूँ। बहुत सारे आधी कॉस्ट पड़ती है जब आप इसे घर पे तैयार करते हो और फिर आप इसे बेचते हो तो आप बहुत सारा मुनाफा भी कमा सकते हो। और देखिए बनते कितने सॉफ्ट हैं, और मैंने तो देसी घी के बनाए तो बहुत ही टेस्टी भी बने हैं, बहुत अच्छे बने हैं। और गेहूं के आटे के बिस्किट्स हो और कोई पसंद ना करे तो हो ही नहीं सकता, सबको बहुत अच्छे लगते हैं आटे के बिस्किट्स। और कलर देखिए अब कितना प्यारा आया है, और नट्स देखिए, और ये वाला बड़े वाला जो मैंने आपको डिज़ाइन वाला ढक्कन बताया था उससे बनाए तो मैंने इतने सॉफ्ट और क्रंची बने बिस्किट्स। मैं तो देखते ही मेरा मन, कई बार इतने अच्छे बिस्किट्स बनते हैं।